window X P भी डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ सेवन भी डाउनलोड कर सकते हैं, window eight and eight point one भी डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ टेन, विंडोज़ इलेवन और मैक ओ एस भी है इधर, बट मैं कभी इसे डाउनलोड नहीं किया है।
स्वागत है दोस्तों आपका dailytechgyan में। दोस्तों विंडोज़ इलेवन लॉन्च हो चुका है और विंडोज़ इलेवन में कई सारे फीचर्स हैं जो कि आपको विंडोज़ टेन में नहीं देखने को मिलते। दोस्तों विंडोज़ इलेवन में कई कमाल के फीचर्स हैं, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम विंडोज़ इलेवन की ये है कि इसे किसी भी पीसी में इंस्टॉल नहीं किया जा सकता। इसकी कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, जैसे कि इसमें T P M two point zero होना चाहिए, सिक्योर बूट अनेबल्ड होना चाहिए, G P T partition scheme होनी चाहिए। ऐसे ही और भी बहुत सारे रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से विंडोज़ इलेवन को एक नॉर्मल पुराने पीसी में इंस्टॉल नहीं किया जा सकता। लेकिन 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 अगर आपको किसी भी पुराने पीसी में या किसी भी Unsupported पीसी में विंडोज़ इलेवन को इंस्टॉल करना है तो उसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जिसे आप आई बटन पे चेक कर सकते हैं या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देता हूँ, वहाँ पे आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों बात यह आती है कि अगर हम ओरिजिनल विंडोज़ इलेवन को इंस्टॉल कर सकते हैं किसी भी पीसी में, तो हम एक लाइट वर्जन window को क्यों इंस्टॉल करें। देखिए दोस्तों, विंडोज़ इलेवन में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स हैं as compare to window ten. अब जितने ज़्यादा फीचर्स उतना ही बड़ा ऑपरेटिंग सिस्टम, और इस ऑपरेटिंग सिस्टम को चलाने के लिए उतने ही ज़्यादा मेमोरी और रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है, जिसकी वजह से जो पुराने कुछ पीसीज़ हैं अगर उसमें हम विंडोज़ इलेवन इंस्टॉल करते हैं तो वो जो पुराने पीसीज़ हैं वो थोड़ा स्लो हो जाते हैं। मतलब कि विंडोज़ इलेवन में कोई भी फाइल जब भी आपको ओपन करनी होती है तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, कोई भी काम करने में बहुत स्लो हो जाता है पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम। और किसी को भी इतना स्लो ऑपरेटिंग सिस्टम बिल्कुल पसंद नहीं है। क्या आपको पसंद है? नहीं ना। तो ऐसे जो कंप्यूटर हैं उनमें हम विंडोज़ इलेवन के लाइट वर्जन को इंस्टॉल कर सकते हैं जिसमें काफ़ी ज़्यादा फीचर्स हैं और वो बहुत फास्ट भी है। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि माइक्रोसॉफ्ट ने ऑफिशियली कोई भी विंडोज़ का लाइट वर्जन नहीं निकाला है। ये तो भला हो उन डेवलपर्स का जिन्होंने विंडोज़ के लाइट वर्जन को डेवलप किया है और इसे हम आसानी से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अब इसे डाउनलोड कहाँ से करना है मैं बताता हूँ ना आपको। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे।
तो दोस्तों जो सबसे पहली वेबसाइट है जहां से आप विंडोज़ इलेवन का लाइट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं वो है Atlas O S dot net.
इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ये बहुत ही सिंपल है, यहाँ से आपको आराम से आप डाउनलोड कर सकते हैं इस वेबसाइट से। तो सिंपली आपको वेबसाइट ओपन करनी है और डाउनलोड्स में जाना है। डाउनलोड्स में जाने के बाद यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, आप कौन सा वर्जन यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं। दोस्तों, जो दूसरी हमारी वेबसाइट है जहाँ से आप विंडोज़ के लाइट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं वो है Nexus Lite O S blogspot dot com. तो यहाँ से आप देखेंगे आपके पास कई सारे ऑप्शन हैं, not only Windows eleven but Windows seven भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ टेन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं डाउनलोड करने के लिए। ये देखिए लाइट टेन के भी ऑप्शन हैं और लाइट इलेवन के भी ऑप्शंस हैं। दोस्तों, जो हमारा तीसरा वेबसाइट है जहां से आप विंडोज़ के लाइट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं वो है हमारी team O S X Y Z. यहाँ से डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, जैसे कि मैंने अकाउंट क्रिएट कर रखा है। तो इस तरीके से अकाउंट क्रिएट करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए, नीचे यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम में जाना है आपको और जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आपको डाउनलोड करना है, जिसका भी नॉर्मल वर्जन भी आपको मिल जाएगा यहाँ पे और लाइट वर्जन भी मिल जाएगा आपको। आपको जो भी डाउनलोड करना है आप देख सकते हैं। window एक्सपी भी डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ सेवन भी डाउनलोड कर सकते हैं, window eight and eight point one भी डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ टेन, विंडोज़ इलेवन और मैक ओ एस भी है इधर, बट मैं कभी इसे डाउनलोड नहीं किया है। तो आ, मैं नॉर्मली विंडोज़ इलेवन डाउनलोड करता हूँ और या फिर विंडोज़ टेन। तो जैसे आपको अगर विंडोज़ इलेवन डाउनलोड करना है तो विंडोज़ इलेवन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है विंडोज़ इलेवन का सिक्सटी फोर बिट, तो इसे सेलेक्ट कर लीजिए। और इसे सेलेक्ट करने के बाद में आप देख रहे हैं यहाँ पे कितने सारे ऑप्शन हैं डाउनलोड करने के। अलग अलग वर्जन्स हैं, ये अलग अलग डेवलपर्स ने विंडोज़ इलेवन के अलग अलग वर्जन्स बनाए हैं। तो आप जो भी आप डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद ट्रायल ले लीजिए वर्चुअल बॉक्स में और जो भी आपको ठीक लगे आप उसे अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, जो चौथी वेबसाइट है जहां से आप विंडोज़ इलेवन के लाइट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं वो है Windows X lite dot com और ये मुझे सबसे बेस्ट वेबसाइट लगती है। यहाँ से आप विंडोज़ टेन के भी बिल्ड डाउनलोड कर सकते हैं और विंडोज़ इलेवन के भी बिल्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इवन अपडेट पैक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं टेन इलेवन के। तो अगर आपको कोई भी विंडोज़ डाउनलोड करना है उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप देख रहे हैं विंडोज़ इलेवन के इतने सारे बिल्ड अवेलेबल हैं। आप किसी पर भी क्लिक करके आराम से डाउनलोड कर सकते हैं।
दोस्तों, एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो लाइट वर्जन है विंडोज़ के, इन्हें डेवलप करने के लिए ओरिजिनल विंडोज़ का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें से अननेसेसरी जो प्रोग्राम्स हैं, जो फीचर्स हैं, उन्हें निकाल दिया जाता है, जिससे कि ये जो लाइट वर्जन है इनका साइज़ कम रखा जा सके और ये काफ़ी फास्ट चलें। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कोई भी लाइट वर्जन ऑफ window को आप डायरेक्टली अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल ना करें। सबसे पहले इन्हें वर्चुअल बॉक्स में इंस्टॉल करके देख लें कि ये कैसे चल रहे हैं। अगर आपको इनकी कोई फीचर्स, कोई स्पेसिफिक फीचर अगर आपको चाहिए और वो उसमें मिसिंग है तो आप कोई दूसरा वर्जन, दूसरा लाइट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। आप पहले उसको अच्छे से टेस्ट कर लें वर्चुअल बॉक्स में कि आपको वो पसंद है कि नहीं। जब फुली आप सेटिस्फाइड हो जाएं तब उसके बाद इसको आप फाइनली अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करें। ये मेरा सजेशन है, बाकी आप जैसा करना चाहें वैसा कर सकते हैं, बट मैं सजेस्ट आपको यही करूंगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ वीडियोस मैं लाता रहता हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।